Hello everyone, a very warm welcome to our YouTube channel Daily PIB. So today's date is 4th of August. Uh, sorry friends, कुछ टेक्निकल ग्लिच की वजह से हमारे प्रीवियस वीडियो में वॉइस uh, की कुछ प्रॉब्लम थी, ऑडियो वगैरह कुछ सही से वॉइस रिकॉर्ड नहीं हो पाया था, तो इसको फिर से री रिकॉर्ड करूँ मैं आपके लिए, ठीक है। आप अपने डाउट्स को कमेंट सेक्शन में टाइप कर सकते हैं। अगर अगर आपको इस वीडियो की पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे Telegram ग्रुप Daily PIB को फ्री ऑफ कॉस्ट ले सकते हैं, ठीक है। So let us start. Our first news is Digital Health Incentive Scheme. So this scheme is basically, इस स्कीम को 2023 में फर्स्ट ऑफ जनवरी को लॉन्च किया गया था। इसे आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन ने ही लॉन्च किया था। और बेसिकली जो ये आपका डी एच आई एस है, इसमें इसके तहत क्या होगा कि जो आपके हॉस्पिटल्स हैं और जितने भी डायग्नोस्टिक लैब्स हैं उनको इंसेंटिव वगैरह प्रोवाइड किया जाएगा। और साथ ही साथ जो भी आपके डिजिटल हेल्थ सॉल्यूशंस हैं वो उनको जो प्रोवाइडर्स हैं, जो भी हेल्थ मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम हो गया आपका H M I S, laboratory management information system L M I S है, इन सबको, इन सबको भी जो होगा उसको भी इंसेंटिव वगैरह प्रोवाइड किया जाएगा ताकि ये ट्रांसफॉर्मेटिव डिजिटाइजेशन को अडॉप्ट कर सके, इसको एनेबल कर सके under Ayushman Bharat digital mission के तहत, ठीक है। ओके, आगे कह रहा है कि ये जो स्कीम है आपकी, इस स्कीम के तहत जो भी आपका ये एक आपका जो डिजिटल हेल्थ टेक्नोलॉजीज़ हैं उसको प्रमोट करने के लिए it will act as a catalyst, ताकि जो हमारे कंट्री में जो हेल्थ केयर डिलीवरी जो होगी उस पूरे, हमारे पूरी कंट्री को उन उस प्रैक्टिसेस को हम प्रमोट कर सकें। और साथ ही साथ इसके इम्पैक्ट और रिस्पॉन्स को देखते हुए जो भी हेल्थ टेक हेल्थ टेक कंपनीज़ हैं उनको अ, कुछ जो इंसेंटिव वगैरह है वो प्रोवाइड किया जाएगा। और साथ ही साथ इस, इसके, इससे क्या होगा कि जो स्टेक होल्डर्स हैं उनको ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा और साथ ही उनको फाइनेंशियल असिस्टेंस भी प्रोवाइड किया जाएगा। ओके, इसमें क्या है कि आपको जो है इस स्कीम के तहत जो भी आपके एलिजिबल हेल्थ फैसिलिटीज़ वगैरह प्रोवाइड किए जाएँगे, डिजिटल सॉल्यूशंस प्रोवाइड किए जाएँगे कंपनीज़ के थ्रू, ताकि उनको फाइनेंशियल असिस्ट जो इंसेंटिव वगैरह है वो आपके लगभग चार करोड़ तक दिया जाएगा, ताकि अब वो रिकॉर्ड देखा जाएगा कि जो आपका डिजिटल हेल्थ रिकॉर्ड है जो आपके आभा, आभा से लिंक है, आभा यानी कि Ayushman Bharat digital health account, तो इसके नंबर ऑफ पेशेंट्स का जो हेल्थ रिकॉर्ड को देखते हुए लगभग चार करोड़ का इंसेंटिव प्रोवाइड किया जाएगा, ठीक है। उसके अलावा कह रहा है कि जो इंसेंटिव होगी वो आपके जो हेल्थ फैसिलिटीज़ वगैरह जो है उस उनके द्वारा भी अवेल की जा सकेगी, जो भी आपके डिजिटल हेल्थ सॉल्यूशन कंपनीज़ हैं जो भी ए बी डी एम के थ्रू रजिस्टर्ड हैं। और साथ ही साथ दिन जो उनकी हेल्थ फैसिलिटी रजिस्ट्री वगैरह है, इन इन सबको प्रोवाइड किया जाएगा जो भी इन इसके अंडर मेंशन क्राइटेरिया को फुलफिल करेंगे। ऐसा अनुमानित किया जा रहा है कि जो डी एच आई एस है, ठीक है, इसका जो एडवांटेज वगैरह होगा वो डी एस सीज वगैरह को भी प्रोवाइड किया जाएगा, यानी कि डिस्ट्रिक्ट जो कमिटीज़ वगैरह होंगे, ठीक है, इसको भी प्रोवाइड जो इंसेंटिव वगैरह प्रोवाइड किया जाएगा, इसको भी एडवांटेज वगैरह मिलेगा ताकि ये जो है कॉस्ट रिडक्शन में कंट्रीब्यूट कर सके और जो भी आपके हेल्थ हेल्थ केयर फैसिलिटीज़ हैं उन उनके लिए जो डिजिटाइजेशन कॉस्ट है उसको फुलफिल किया जा सके। अगली जो न्यूज़ है वो है Lok Sabha passes inter service organisation command control and discipline bill 2023। जो लोकसभा है वो आईएसओ बिल 2023 को लेके आया। ये जो बिल है ये बेसिकली क्या करेगा, जो कमांडर इन चीफ होंगे और जो officer in command of inter services organisation होंगे इसको एम्पावर करेगा, जितने भी डिसिप्लिनरी और एडमिनिस्ट्रेटिव पावर्स होंगे, ठीक है, ताकि जो पर्सनल्स जो इससे जुड़े हुए हैं या इसमें सर्व कर रहे हैं उनको इससे बेनिफिट मिलेगा। इसमें क्या होगा कि आपको एंड जो इम्पोर्टेंट स्टेप वगैरह है वो लिया जाएगा ताकि आप एक इंटीग्रेटेड और एक जॉइंटलेस जो आपकी जो आर्म्ड फोर्सेस हैं उनको एक इंटीग्रेटेड मैनर में कोलैबोरेट किया जाए ताकि जो आने वाले चैलेंजेस है वो उनको फेस कर सके। इसके फीचर्स को देखते हैं। इसके जो जो I S O bill 2023 का जो पहला फीचर मेंशनड है वो है कि ये क्या करेगा, जो भी सारे पर्सनल होंगे, आपके रेगुलर आर्मी हो गया, नेवी हो गया, एयरफोर्स हो गया, और जो भी आपके जो पर्सनस हैं इन सब में सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा नोटिफाइड किए गए फोर्सेस में, इन सबको इन इन सबको ये इन सब पे एप्लीकेबल होगा ये आईएसओ बिल, ठीक है। आईएसओ आपका क्या हो गया, यहाँ पे आप देख सकते हैं इंटर सर्विसेज ऑर्गेनाइजेशन, ओके। साथ ही साथ इस बिल के तहत ये जो कमांडर इन चीफ या ऑफिसर इन कमांड जो होंगे उनको एम्पावर करेगा ताकि ये क्या हो गया on behalf of central government, ठीक है, ये जो भी आपके डिसिप्लिनरी और एडमिनिस्ट्रेटिव पावर्स हैं जो भी वो पर्सनल के लिए जो सर्व सर्व कर रहे हैं या फिर जो अटैच है आईएसओ से, इनके इनको डिसिप्लिन वगैरह मेंटेन करना ताकि देखना कि वो अपनी प्रॉपर जो ड्यूटीज़ हैं उसको प्रॉपर फुलफिल कर रहे हैं कि नहीं, irrespective of the service to which they are belong, ठीक है। थर्ड फीचर है इसका कमांडर इन चीफ और the officer in command means general officer और फ्लैग ऑफिसर और air officer who has been appointed as commander in chief of officer in command as ISOs. Fourth point, to maintain command and control in absence of the commander in chief or the officer in command, the officiating incumbent or the officer on whom the command develops in absence of a C in C or OI slash C will also be empowered to initiate all disciplinary or administrative actions over the services service personnel, मतलब जो भी आपके पर्सनल्स जो डेप्यूटेड हैं, पोस्टेड हैं, अटैच्ड हैं जो I S Os के तहत, उन सब का बेसिकली क्या काम होगा कि वो, अ, उनको एम्पावरमेंट मिलेगी ताकि वो किसी भी तरह की जो डिसिप्लिनरी या एडमिनिस्ट्रेटिव एक्शंस हैं उन, उनको वो इनिशिएट कर सके, उस पर कमांडिंग पावर उनकी अच्छी हो। इस बिल के तहत और क्या होगा कि जो कमांडिंग ऑफिसर्स होंगे I S Os के, उनको एम्पावरमेंट मिलेगी ताकि वो किसी भी तरह की, अ, जो आपके डिसिप्लिनरी या फिर एडमिनिस्ट्रेटिव एक्शंस हैं उस, उस पे जो पर्सनल्स जो अपॉइंटेड हैं, डेप्यूटेड हैं, पोस्टेड हैं, अटैच हैं किसी भी तरीके से I S O से, तो उनका क्या करेगा, पर्पस ये रहेगा कि वो, अ, क्या करें कि actual command of the unit ship और एस्टेब्लिशमेंट पे ध्यान दें। ठीक है, लास्ट पॉइंट ये इसका क्या रहा है कि ये जो बिल होगा सेंट्रल गवर्नमेंट को एम्पावर करेगा कि वो एक I S O को बनाए, I S O को कॉन्स्टिट्यूट करे। ठीक है, अगला टॉपिक है हमारा मेंस्ट्रुअल हाइजीन प्रैक्टिसेस। जो, अ, हमारा हमारी जो गवर्नमेंट है इसने बहुत सारे अप्रोप्रिएट मेजर्स लिए हैं मेंस्ट्रुअल हाइजीन की प्रैक्टिसेस को इम्प्रूव करने के लिए। अ, इसमें ढेर सारे स्कीम्स गवर्नमेंट लेकर आई है आपका। इनमें कुछ स्कीम्स को हम आज डिस्कस करेंगे। पहला जो है वो है कि जो ministry of health and family welfare जो है ये इम्प्लीमेंट कर रही है कुछ schemes for promotion of menstrual hygiene since 2011, 2011 से इसको लागू किया जा रहा है ताकि जो एडोलसेंट गर्ल्स हैं इनमें हम अवेयरनेस क्रिएट कर सकें मेंस्ट्रुअल हाइजीन के लिए, और साथ ही साथ और जो उनको जो सैनिटरी नैपकिन्स है वो हाई क्वालिटी की हो, उसमें कुछ प्रॉपर उनको इन्फेक्शंस वगैरह क्रिएट ना हो उसकी वजह से, और साथ ही साथ जो उस नैपकिन्स का जो प्रॉपर डिस्पोजल है वो भी इंश्योर करना कि वो प्रॉपरली सेफली डिस्पोज हो जाए ताकि वो जो एनवायरनमेंट को हो कोई नुकसान ना पहुँचाए। ठीक है, नेक्स्ट है आपका further teachers and front line workers जो हैं, जैसे कि आपकी ऑक्सिलरी नर्स मिडवाइफ्स हैं, आपकी आशा वर्कर्स, आंगनबाड़ी वर्कर्स हैं, इनका क्या है कि इनको बजट के तहत स्पेशल ओरिएंटेशन वगैरह दिया जा रहा है ताकि कुछ स्कीम्स जैसे कि राष्ट्रीय किशोर स्वास्थ्य कार्यक्रम के तहत ये जो है जो आपकी और अवेयरनेस क्रिएट कर सकें मेंस्ट्रुअल हाइजीन के लिए। कह रहा है further one of the objective of Beti Bachao Beti Padhao, इसका भी एक ऑब्जेक्टिव कंपोनेंट है मिशन शक्ति। ये भी क्या करता है कि मेंस्ट्रुअल हाइजीन के तहत अवेयरनेस क्रिएट करना और ताकि सैनिटरी नैपकिन्स को जो उनके यूसेज को है वो इंक्रीज कर सके ताकि लोगों में अवेयरनेस हो। अगली जो है ministry of drinking water and sanitation under Swachh Bharat Abhiyan, ये क्या करेगा जो है ये कुछ नेशनल गाइड गाइडलाइंस लेके आया है मेंस्ट्रुअल हाइजीन मैनेजमेंट के लिए ताकि जो मेंस्ट्रुअल हाइजीन मैनेजमेंट का जो रूरल एरियाज़ है वहाँ पे भी लोगों को अवेयर किया जा सके और उनके जो सैनिटेशन हाइजीन एस्पेक्ट्स के लिए उनके बिहेवियरल्स में चेंज कुछ लाया जाए। ठीक है, नेक्स्ट है department of school education and literacy implements an integrated scheme namely Samagra Shiksha. इसके तहत भी क्या किए जाएँगे, जो भी आपके स्टेट वगैरह हैं, वहाँ पे कुछ स्पेसिफिक प्रोजेक्ट वगैरह दिए जाएँगे ताकि मेंस्ट्रुअल हेल्थ और हाइजीन को प्रॉपर इम्प्लीमेंट किया जाए और उस पर ध्यान दिया जाए। नेक्स्ट है ministry of women and child development ये भी आपकी स्कीम फॉर एडोलेसेंट गर्ल्स ये भी इसी स्कीम के तहत भी वही सेम चीज़ है कि जो फॉर्मल स्कूलिंग की तरफ लोगों को, बच्चियों को प्रोत्साहित किया जाए और साथ ही साथ उनके हेल्थ और हाइजीन को, उनके न्यूट्रिशनल स्टेटस को इम्प्रूव किया जाए। नेक्स्ट है department of health department of health research under ministry of health and family welfare ये भी आपका क्या कह रहा है कि कि मेंस्ट्रुअल हाइजीन और उनके मैनेजमेंट को लेके कुछ रिसर्च और स्टडीज़ वगैरह कंडक्ट किए जाएँगे ताकि इसको, इसके सस्टेनेबल ताकि हम जो हाइजीन मेंस्ट्रुअल हाइजीन है, इसको लेकर के हम कुछ सस्टेन्ड अल्टरनेटिव्स को ला सकें, कुछ मैनेजमेंट अच्छा कर सकें, ताकि जो नैपकिन्स वगैरह उसको प्रॉपरली सेफली डिस्पोज किया जाए so that it can have have acceptable affordable efficient and feasible among women okay in all public health program setting. Next news है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। Implementation of POCSO act so basically POCSO act जो है वो आपका 2012 में आया था और इसमें क्या होता है कि जो आपके बच्चे होते हैं 18 साल से कम उम्र के जो बच्चे हैं, उनको सेक्सुअल अब्यूज़ और सेक्सुअल ऑफेंसेस से बचाना, ठीक है, ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का ही एक स्कीम है। और इसमें सॉरी ये एक एक्ट है और ये जो एक्ट है वो बहुत क्लियर डिफाइन करता है कि कोई भी बच्चा जो 18 साल से कम उम्र का है, उनके तहत किए गए कोई भी सेक्सुअल अब्यूज़ या सेक्सुअल ऑफेंसेस के लिए उनको कड़ी से कड़ी सज़ा मिलेगी, ठीक है। और जो पॉस्को एक्ट है वो पनिशमेंट अपने जो क्राइम के सीरियसनेस को, उसके ग्रेविटी ऑफ ऑफेंस को देखते हुए प्रोवाइड किया जाएगा, ठीक है। And this act was further reviewed in 2019 and it introduces more strict punishment for the uh, for the crime criminals, uh, like uh, examples death penalty etc. So for committing any sexual crimes on children, so it, it they will provide very serious uh, punishment. Okay. Next uh, ये कह रहा है कि जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया है वो पॉस्को रूल्स 2020 को नोटिफाइड की है फिर से 2020 में। इसमें जो रूल नाइन है पॉस्को रूल्स का, वो ये कहता है कि कोई भी जो आपके स्पेशल कोर्ट हैं, ठीक है, कुछ अप्रोप्रिएट केसेस में ऑन इट्स ओन और on application filed by on on और ऑन बिहाफ ऑफ चाइल्ड, मतलब चिल्ड्रन के बिहाफ पे अगर कोई कंप्लेन करता है तो उस, उस पर कुछ इंटरिम कॉम्पेंसेशन के बाद उसको उनको क्या होगा, उनके नीड्स को फुलफिल करने के लिए या फिर बच्चे को रिलीफ या रिहेबिलिटेशन के लिए किसी भी स्टेज पे उनके एफआईआर के किसी भी स्टेज पे उनको कॉम्पेंसेशन वगैरह प्रोवाइड किया जाएगा, ठीक है। जो लोग बच्चे के बिहाफ पे कंप्लेन कर रहे हैं या बच्चे खुद अगर कंप्लेन कर रहा है तो उसके बिहाफ पे उनको कॉम्पेंसेशन वगैरह दिया जाएगा। Such interim compensation paid to the child shall be adjusted against the final compensation, ये पॉइंट को याद रखना है, ठीक है। फर्दर The POCSO rules also provide that for special relief, if any, to be provided for contingencies such as food, clothes, transport and other essential needs, Child Welfare Committee may recommend immediate payment of such amount as it may access to be required at any at that stage to any of the following. हाँ, इन तीनों में से कोई भी अगर आप जो आपके एक्ट्स वगैरह हैं या फिर अथॉरिटीज़ वगैरह हैं, तो इनमें से किसी के तहत भी कॉम्पेंसेशन या फिर वगैरह जो हेल्प वगैरह वो प्रोवाइड की जाएगी। सबसे पहला है D L S A, district legal service authority, जो कि आपके सेक्शन 357 ए में है। उसके बाद है D C P O, district child protection unit, इसमें भी out of such funds placed at their disposal by state. Third है fund maintain under section 105 of the juvenile justice care and protection of children act 2015 के तहत and sub clause 2 of 2016, such immediate payment shall be made within a week of receipt of recommendation from the CWC. CWC यानी कि चाइल्ड वेलफेयर कमेटी, ठीक है। उसके एक हफ्ते के अंदर अगर, अगर उनको रिकमेंडेशन के रिसिप्ट मिलती तो उसके एक हफ्ते के अंदर उनको पेमेंट कर देना है। नेक्स्ट ये बोल रहा है in furtherance of the Criminal Law Amendment Act 2018, Department of Justice has started a centrally sponsored scheme. अक्टूबर 2019 में ये स्कीम लॉन्च हुई थी, जिसमें लगभग 1023 फास्ट ट्रैक स्पेशल कोर्ट्स का गठन किया गया, जिसमें से 389 कोर्ट्स ऐसे हैं जो आपके एक्सक्लूसिवली पॉस्को कोर्ट्स कहे जाते हैं, ठीक है। अगली न्यूज़ है malnutrition in tribal children shows a declining trend. ठीक है, ट्रेंड को दिखा, बताते हुए बात कह रहा है कि अभी जो आपका नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे की जो रिपोर्ट आई थी, जो न्यूट्रिशनल इंडिकेटर्स की जो डेटा है वो बेसिकली जो पीरियोडिक एक, एक निश्चित अंतराल पे कंडक्ट किया जाता है, तो ministry of health and family welfare, तो उसके, उसके डेटा के बारे में ये बात कर रहा है बेसिकली। तो ये कह रहा है कि जो अभी जो N S M N F H S five की जो रिपोर्ट आई थी रिसेंट में, तो उसमें ये कह रहा है कि जो आपकी prevalence of malnutrition among tribal children in the country has shown a declining trend, that is prevalence of stunting, wasting and underweight has reduced from, ये बेसिकली आपके डेटा को कंपेयर कर रहा है कि जो N F H S five की जो रिपोर्ट है आपकी और ये N F H S four की रिपोर्ट है। बेसिकली स्टंटिंग की, स्टंटिंग क्या होता है कि जब बच्चे की हाइट तो अपने एज के हिसाब से हाइट का ग्रो ना होना और वेस्टिंग एज के हिसाब से वेट का ग्रो ना होना प्रॉपर, अंडर वेट तो आपको पता ही है, मतलब एज और एज के हिसाब से बॉडी का जो वेट है, बी एम आई वगैरह काफ़ी ज़्यादा कम हो जाना। तो इसमें क्या आ रहा है कि जो स्टंटिंग है उसमें भी काफ़ी अच्छा खासा हम ग्रोथ देखने को मिल रहा है। जो स्टंटिंग है उसमें भी एक डिक्लाइनिंग ट्रेंड हम देख रहे हैं। पहले आपकी जो स्टंटिंग थी वो forty, forty point nine percent थी, अब forty three point eight percent रह गई है। पहले जो आपका, वेस्टिंग है, वेस्टिंग आपका पहले था twenty three point two percent, अब आपका seventy seven point four percent है।
ठीक है। नेक्स्ट है आपका 39.5% है, वो अब आपका 45.3% है। तो ये कुछ डेटा थे जो N F, N F H S five और N F H S four के थे। अगला फीचर्स इसका मेंशन है वो ये कि जो गवर्नमेंट है वो क्या कह रहा है कि हाई प्रायोरिटी प्रोवाइड कर रहा है माल न्यूट्रिशन वगैरह के इश्यूज़ के लिए, ताकि उसको इम्प्रूव करने के लिए, माल न्यूट्रिशन को टैकल करने के लिए ये कुछ स्कीम्स वगैरह भी लेके आ रहा है, जैसे कि Poshan Abhiyan, Anganwadi services, scheme for adolescent girls under mission Poshan 2.0 जिसको हम आगे देखेंगे, प्रधानमंत्री वंदना योजना अंडर मिशन शक्ति। तो ये कुछ टारगेटेड इंटरवेंशंस हैं जिसके थ्रू जो माल न्यूट्रिशन की प्रॉब्लम है वो टैकल की जा रही है, including in tribal areas as well. Poshan Abhiyan के बारे में देखते हैं। जो पोषण अभियान है ये क्या करता है बेसिकली कि जो न्यूट्रिशनल स्टेटस है कंट्री का वो बेसिकली इम्प्रूव करता है, specially in pregnant women, adolescent girls, lactating mothers, इन लोगों में, ठीक है, एक सिनर्ज एक synergised and result oriented approach के साथ। ये जो मिशन मोड है इसमें मिशन मोड अप्रोच के साथ जो माल न्यूट्रिशन है उसको टैकल किया जा रहा है उस, उस प्रॉब्लम को through interventions of technology, multi ministerial convergence and focus on converting the agenda of improving nutrition into Jan Andolan through community mobilisation, sensitization and thus bringing nutrition based behavioural change across India. Under Jan Andolan, Poshan Maah and Poshan Pakhwada, इन जैसे प्रोग्राम्स है कुछ जिसको एनुअली सेलिब्रेट किया जा रहा है। ओके, कह रहा है कि जो सप्लीमेंट्री न्यूट्रिशन प्रोग्राम है और आंगनवाड़ी सर्विसेज और पोषण अभियान है, इन सबको रेजुविनेट और कन्वर्ज किया जा रहा है सक्षम आंगनवाड़ी और पोषण 2.0 को। बेसिकली कह रहा है कि माल न्यूट्रिशन की प्रॉब्लम जो है वो आपके जो एडोलसेंस है, गर्ल्स हैं, चिल्ड्रन हैं, वीमेन हैं, प्रेग्नेंट वीमेन हैं, लैक्टेटिंग मदर्स हैं, तो इन सब में इन सब की जो हेल्थ को इम्प्रूव करके एक बेसिकली एक इकोसिस्टम, एक ऐसा इकोसिस्टम जिसमें अच्छा अच्छा हेल्थ हो, वेलनेस हो और एक प्रॉपर अच्छी इम्यूनिटी हो, ठीक है। मोस्ट पोषण 2.0 है वो मैटरनल न्यूट्रिशन पे फोकस कर रहा है, infant and young child feed norms को देखते हुए इन चीज़ों पे भी फोकस कर रहा है, जो कि आयुष के अंदर भी आता है। आप मुझे कमेंट सेक्शन में आयुष की फुल फॉर्म टाइप करके बताएंगे। कह रहा है पोषण ट्रैकर के थ्रू टेक्नोलॉजी का प्रॉपर यूज़ किया जा रहा है, जो कि एक रोबस्ट आईसीटी प्लेटफॉर्म है, जहाँ पे क्या होगा कि आपके जो गवर्नेंस, जो, जो गवर्नेंस है उसको इम्प्रूव किया जाएगा, मॉनिटरिंग की जाएगी इसके रिगार्डिंग कि जो हमारा जो न्यूट्रिशनल स्टेटस है वो कैसा है हमारी कंट्री में। Okay, under supplementary nutrition programme of mission Poshan 2.0 only fortified rice is being, fortified rice का मतलब ये हुआ कि जो राइस वगैरह है उसमें मशीन के थ्रू उस राइस में न्यूट्रिशनल वैल्यू ऐड करना, ठीक है, तो फोर्टिफाइड राइस प्रोवाइड करने की बात कही गई है।
सिक्स्थ न्यूज़ हमारी है आज की और आज ये ये आज की आखिरी न्यूज़ है। ओके, ये कहा जा रहा है कि जो अल्टरनेटिव फर्टिलाइजर्स के अल्टरनेटिव्स को प्रमोट करने के लिए कुछ स्टेप्स लिए गए हैं। तो जो क्या हमारी कंट्री में जो केमिकल फर्टिलाइजर्स एग्रीकल्चर में यूज़ हो रहा है तो उसके यूज़ को कम करने के लिए जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया है वो क्या चाहती है कि हम जो फर्टिलाइजर्स उसका जुडिशियली और बैलेंस्ड वे में यूज़ करें। सॉइल टेस्ट बेस्ड रिकमेंडेशंस हो, जो भी बायो साइंटिस्ट वगैरह हैं वो क्या करें कि सॉइल को टेस्ट करने के बाद ही उसमें बताएँ कि इसमें कौन सा फर्टिलाइजर्स वगैरह जो सूटेबल है। ठीक है, इसमें आप जो भी आपका ऑर्गेनिक या हो गया या फिर बायो फर्टिलाइज़र वगैरह, उन सब का यूसेस कितना और कितने अमाउंट में होना है, किस सॉइल टाइप पे कौन सा फर्टिलाइजर यूज़ होना है, इसकी बात कही जा रही है। तो ये कुछ स्कीम्स हैं जो आप नज़र दौड़ा सकते हैं यहाँ पे। ठीक है, आपका जो पहला है वो है P K Y P K V Y Paramparagat Krishi Vikas Yojana, Namami Gange, भारतीय प्राकृतिक कृषि पद्धति, mission organic value chain development for north eastern region, okay, national project on organic farming N P O F और आपका एन सी ओ एफ यानी कि national centre for organic farming जैसे कुछ स्टेप्स लिए गए हैं गवर्नमेंट के द्वारा। पीएम प्रणाम जो है वो आपके बजट में भी मेंशन था और ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसके थ्रू बेसिकली क्या किया जाएगा, इसका फुल फॉर्म ही है कि programme for restoration awareness generation nourishment and amelioration of mother earth. ठीक है, ये जो इनिशिएटिव है ये क्या करता है कि जो एक मास मूवमेंट के द्वारा जो स्टेट और यूटीज़ है उनको एनकरेज करता है कि वो जो हमारी मदर अर्थ अर्थ है उसके हेल्थ को बचाया जाए। आ, किस वे में, ताकि जो फर्टिलाइजर्स है उसको हम सस्टेन्ड और बैलेंस्ड वे में यूज़ करें, ताकि जो फर्टिलाइजर्स का है उसको कुछ हम उसका अल्टरनेट ढूंढें। ठीक है, ऑर्गेनिक फार्मिंग को प्रमोट करें और आ, आ, वो सोर्सेज इम्प्लीमेंट करें, सोर्सेज जो आपके कंजर्वेशन टेक्नोलॉजीज़ पे बेस्ड है। नेक्स्ट कह रहा है, इस पॉइंट को आप ध्यान दीजिएगा कि जो under the said scheme fifty percent of the fertilizer subsidy saved by the UT, जो आपका स्टेट यूटी होगी, जो 50% अगर जो कॉस्ट सेव होगी फर्टिलाइजर्स के अल्टरनेट्स या उनको कम करके, इसको क्या करेगी वो कि इसको, इसको जो होगा इसके खपत में जो कमी आई होगी, जो और फर्टिलाइजर्स के यूजेस में जो कमी आई होगी जैसे कि urea, N A P, N P K, D A P, M O P, तो इसमें तीन साल की जो एवरेज खपत होगी उसके कंपेयर करके जो भी बचत होगी उसको उसी स्टेट या यूटी को एज ए ग्रांट प्रोवाइड किया जाएगा। ओके, लास्ट पॉइंट है मार्केट डेवलपमेंट असिस्टेंस यानी कि एमडीए लगभग 1500 पर मैट्रिक टन प्रोवाइड किया जाएगा ऑर्गेनिक फर्टिलाइजर्स को इम्प्रूव करने के लिए। That is manure produced at plants under Gobardhan initiative covering different Gobardhan initiative. Gobardhan का फुल फॉर्म आप मुझे कमेंट सेक्शन में टाइप करके बताएंगे, ये पहले वाली वीडियो में भी डिस्कस हो चुका है। इसके तहत जो बायोगैस या सीबीजी सपोर्ट स्कीम्स है या प्रोग्राम्स हैं, इसको जो मिनिस्ट्रीज़ वगैरह वो अच्छे से देखेंगी ताकि हम सतत जो Ministry of petroleum and natural gas की जो स्कीम है सतत, उस पर भी, उस स्कीम को भी हाईलाइट किया गया यहाँ पे। सतत का फुल फॉर्म आप यहाँ से देख सकते हैं, sustainable alternative toward affordable transportation, ठीक है। और एक स्कीम है waste to energy programme M N M N R E की है और Swachh Bharat mission rural of D D W S, ठीक है। तो ये थी आज की न्यूज़। अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए होगा तो आप फ्री ऑफ कॉस्ट हमारे टेलीग्राम ग्रुप से ले सकते हैं। आपको क्या करना है, at the rate daily P I B करके टेलीग्राम पे सर्च करना है, वहाँ आपको ये ग्रुप मिलेगा जहाँ पे आपको फ्री ऑफ कॉस्ट इस वीडियो की पीडीएफ फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगी। साथ ही साथ आपको न्यूज़पेपर वगैरह भी फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड किया जाएगा, ठीक है। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग, जय हिंद। If you like this video please like share and subscribe.